बादशाह akbar को विद्वान और प्रतिभाशाली पुरुषों को अपने दरबार में रखने का बहुत शौक था। जब भी कोई प्रतिभाशाली व्यक्ति उसके राज्य में आता तो वह उसे अपने मंत्रियों में शामिल कर लेते थे। akbar का दरबार गुणी व बुद्धिमान लोगों से भरा हुआ था। इनमें से नौ लोग akbar के दरबार में नवरत्नों के रूप में जाने जाते थे। वे असाधारण प्रतिभाशाली और अपने अपने क्षेत्र में निपुण थे। उन्हीं दिनों महेशदास नाम का एक युवक akbar के राज्य में एक छोटे से गांव में रहता था। उसने अपना पूरा जीवन इसी गांव में व्यतीत किया था। अब वह दुनिया की यात्रा करना चाहता था। उसने बादशाह के महल व बड़े नगरों के बारे में बहुत सारी कहानियाँ सुनी थीं। उसे यहाँ घूमना रोमांचक लग रहा था। उसने निश्चय किया कि वह बादशाह के दरबार में जाएगा और वहाँ नौकरी पाने की कोशिश करेगा। वह बहुत भीड़ वाले बाजारों व नगरों से होकर गुजरा और अंत में शहर पहुंच गया। महेशदास महल के दरवाजे के पास तक तो पहुंच गया, किंतु अंदर प्रवेश नहीं कर सका। द्वारपाल ने उसे पकड़ लिया। उसने पूछा,
आप कहाँ जाने की सोच रहे हैं?
महेशदास ने उत्तर दिया।
मैं बादशाह akbar को देखने जा रहा हूँ।
द्वारपाल ने जोर से हंसकर कहा।
मुझे लगता है उन्होंने तुम्हें व्यक्तिगत रूप से अपने भोजन कक्ष में रात के खाने के लिए आमंत्रित किया है।
महेशदास शांत रहा। द्वारपाल ने पुनः कहा।
तुम्हारे लिए बादशाह को देखना संभव नहीं है। वह बहुत ही व्यस्त हैं। मुझे बादशाह का आदेश है कि किसी को भी अंदर नहीं जाने दिया जाए।
महेशदास ने द्वारपाल से अंदर जाने के लिए आग्रह किया। द्वारपाल ने कहा।
मैंने तुम्हें कहा ना कि मैं तुम्हें अंदर नहीं भेज सकता हूँ,
महेशदास ने कहा।
परंतु क्यों? द्वारपाल ने कहा।
क्योंकि तुम गरीब हो। हर व्यक्ति बादशाह को देखने के लिए मुझे कुछ देता है, जैसे एक गाय, एक बकरी या कढ़ाई की हुई चप्पल। तुम मुझे क्या दे सकते हो?
महेशदास ने कहा।
मेरे पास अभी तो कुछ नहीं है, किंतु मैं वादा करता हूँ कि जो कुछ भी मुझे बादशाह से उपहार के रूप में मिलेगा उसमें से मैं तुम्हें आधा दे दूंगा।
द्वारपाल जानता था कि बादशाह एक उदार व्यक्ति हैं। वह अक्सर उन्हें देखने के लिए आने वालों को महंगे उपहार दिया करते हैं, इसलिए द्वारपाल जल्दी से सहमत हो गया। महेशदास ने महल में प्रवेश किया। वह बहुत महंगे कढ़ाई किए हुए पर्दे व कालीन देखकर हैरान रह गया। पूरा महल लाल बलुआ पत्थरों से बनाया गया था और बेहद खूबसूरती से सजाया गया था। बादशाह akbar दरबार के बीच में बैठा था। महेशदास ने akbar के सामने झुककर अभिवादन किया।
akbar ने कहा, तुमने जो मुझे सम्मान दिखाया है उससे मैं बहुत खुश हूँ। बताओ बदले में तुम्हें मुझसे क्या चाहिए?
महेशदास ने कहा।
जहाँपनाह, यदि ऐसा है तो मुझे सौ कोड़े मेरी नंगी पीठ पर बरसाने का इनाम दें।
सम्राट हैरान हो गया। उसने कहा, यह तो बहुत अजीब इनाम है, तुम क्यों मुझसे ऐसा इनाम मांग रहे हो? महेशदास ने कहा,
महाराज, जब मैं आपसे मिलने के लिए आ रहा था तो द्वारपाल ने मुझसे कहा कि आपसे जो मुझे प्राप्त होगा उसका आधा मुझे उसे देना होगा।
बादशाह akbar हंस पड़े और बोले, यह एक गंभीर विषय है। इसका मतलब है कि द्वारपाल अपना काम करने के लिए रिश्वत लेता है। इसकी सजा उसे मिलनी चाहिए। द्वारपाल को पकड़कर लाया गया और उसे रिश्वत लेने के अपराध में सौ कोड़े मारने की सजा दी गई। फिर akbar ने महेशदास से कहा, तुम बहुत ही चतुर व्यक्ति हो, क्यों ना तुम मेरे दरबार में मंत्री के रूप में शोभा बढ़ाओ। महेशदास इस अवसर को पाकर बहुत खुश हुआ। उस दिन से वह बीरबल के नाम से जाना गया और उसकी बुद्धि की कहानियां दूर दूर तक व्यापक रूप में फैलने लगीं।